देखिए ये आपका सेट नंबर कितना है तो 20 है और ये इस बुक का लास्ट सेट है, ठीक है। और ये है बिहार के जनगणना से संबंधित जितना भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है वो सभी इसमें दिया हुआ है। देखिए आपका पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की कुल जनसंख्या कितनी थी, तो इसका आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा दस लाख चालीस हज़ार। देखिए आपको इसमें याद कैसे रखना है कि 10 और 40 शुरू वाला याद रखिए और लास्ट वाला जो है ना आपको इसको चार सौ बावन याद रखिए, ठीक है। इतना याद रखिए, दो गो तो बीच में नौ नौ आ ही जाएगा, ठीक है। एक दो बार देखे रहिएगा ना तो आपको एग्जाम में क्लिक ये कर जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखिए, आपका क्वेश्चन नंबर दूसरा है, क्या कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या देश की जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि 8.6 प्रतिशत है। अगला है आपका तीन नंबर क्वेश्चन, कह रहा है जनसंख्या की दृष्टि से बिहार देश का यानी कि देश में स्थान है, बिहार का जो देश में कौन सा स्थान है, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, तीसरा स्थान। पहला आपका यूपी हो जाएगा और तीसरा आपका बिहार है। अगला देखिए, अगला जो आपका चार नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि बिहार की शहरी यानी कि बिहार की शहरी तथा ग्रामीण जनसंख्या का जो प्रतिशत है क्रमशः कितना है, तो चार के आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। जो शहर में लोग रहते हैं ग्यारह पॉइंट तीन प्रतिशत, जबकि गांव में अट्ठासी पॉइंट सात प्रतिशत लोग रहते हैं। अगला आपका पाँच नंबर है, कह रहा है कि नगरीय जनसंख्या की दृष्टि से देश में राज्य या केंद्रशासित प्रदेश में बिहार का स्थान है, तो इसका पाँच के आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, बारहवां नंबर है इसका, ठीक है। अगला जो आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः है, कह रहा है कि बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला अवरोही क्रम में, मतलब आपको बताना है कि घटते हुए क्रम में, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। सबसे ज़्यादा आपका पटना में है, फिर आपका पूर्वी चंपारण, फिर आपका मुजफ्फरपुर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका सात है, कह रहा है कि बिहार में न्यूनतम जनसंख्या वाला जिला बढ़ते क्रम में आपको बताना है, तो सात के आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। जैसे कि मतलब शेखपुरा में हो जाएगा सबसे कम, उसके बाद शिवहर में, तब आपका अरवल में हो जाएगा, ये बढ़ते क्रम में है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका आठ है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार के बिहार की सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला जिला जो है कौन सा है, तो आठ के आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, मतलब मधेपुरा है, ठीक है। मतलब क्वेश्चन क्या कर रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार की सर्वाधिक जनसंख्या वृद्धि वाला जिला, तो ये आपका मधेपुरा ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला आपका नौ नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला, तो नौ का आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अरवल हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका क्वेश्चन नंबर दस है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला, दस के आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, गोपालगंज। अगला ग्यारह नंबर है कि 2011 के जनगणना के अनुसार न्यूनतम लिंगानुपात वाला जिला जो है, ग्यारह के आंसर ऑप्शन ई हो जाएगा, मुंगेर है न्यूनतम लिंगानुपात वाला, ठीक है।
अगला देखिए, अगला आपका क्वेश्चन नंबर बारह है, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जिला आपका बारह का आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, किशनगंज हो जाएगा। अगला है आपका कि एक 2011 के जनगणना के अनुसार न्यूनतम शिशु लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है, तो तेरह का आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि वैशाली है। अगला आपका क्वेश्चन नंबर चौदह है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, शिवहर जो है सर्वाधिक घनत्व वाला जिला है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है, तो पंद्रह के आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, कैमूर है। अगला आपका क्वेश्चन नंबर सोलह है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार का लिंगानुपात है तो कितना है, तो सोलह के आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, 918 जो है ये बिहार का लिंगानुपात है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका सत्रह है, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार का शिशु लिंगानुपात है, तो सत्रह के आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा, यानी कि 935 है शिशु लिंगानुपात, जबकि अगर सीधे लिंगानुपात पूछे तो आपका 918 हो जाएगा। अगला आपका 18 नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार का जनसंख्या घनत्व है, तो बिहार का जनसंख्या घनत्व कितना है, ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, ग्यारह सौ छः है। अगला आपका 19 नंबर है, कह रहा है दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार ग्यारह जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले का साक्षरता दर सर्वाधिक है, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, रोहतास का सबसे अधिक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका क्वेश्चन नंबर बीस है, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले का साक्षरता दर न्यूनतम है, तो बीस के आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पूर्णिया का साक्षरता दर सबसे कम है। अगला इक्कीस नंबर है, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार का साक्षरता दर कितना है, तो इक्कीस के आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, मतलब इकसठ पॉइंट एट प्रतिशत है बिहार के साक्षरता दर। अगला आपका बाईस नंबर कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला जो आपको अवरोही क्रम में बताना है, यानी कि घटते क्रम में, तो बाईस के आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जैसे आपका रोहतास हो जाएगा, उसके बाद आपका पटना, फिर आपका भोजपुर हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए, अगला आपका क्वेश्चन नंबर आपका तेईस है, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार का पुरुष साक्षरता दर कितना है, तो तेईस के आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, इकहत्तर पॉइंट दो प्रतिशत है। अगला है आपका चौबीस नंबर, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक पुरुष तथा महिला का साक्षरता दर क्रमशः किस जिला का है, क्रमशः किस जिला का, तो चौबीस के आंसर आपका ऑप्शन डी हो जाएगा, मतलब रोहतास का है, मतलब रोहतास पुरुष और महिला दोनों में जो सर्वाधिक साक्षरता दर है वो रोहतास में ही है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार का महिला साक्षरता दर कितना है, तो पच्चीस के आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, इक्यावन पॉइंट पाँच प्रतिशत है।
अगला आपका 26 नंबर का है 2011 के जनगणना के अनुसार सबसे कम पुरुष तथा महिला साक्षरता दर वाला जिला क्रमशः है, तो 26 के आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा पूर्णिया। मतलब सबसे जो यहाँ पे पुरुष में सबसे कम साक्षरता है पूर्णिया में, जबकि महिला में सबसे कम साक्षरता आपका सहरसा में है। अगला आपका 27 नंबर क्वेश्चन है, 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार का ग्रामीण साक्षरता दर है, तो 27 के अनुसार आपका ऑप्शन ए हो जाएगा उनसठ पॉइंट एट प्रतिशत है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका क्वेश्चन नंबर आपका 28 है, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार का शहरी साक्षरता दर कितना है, तो 28 के आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा जो आपका छिहत्तर पॉइंट नाइन प्रतिशत है। दो अगला है आपका 29 नंबर की 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक ग्रामीण साक्षरता वाला जिला कौन सा है, तो 29 के आंसर सी हो जाएगा, यानी कि रोहतास हो जाएगा। अगला आपका 30 नंबर क्वेश्चन है कि 2011 के जनगणना के अनुसार न्यूनतम ग्रामीण साक्षरता वाला जिला जो है आपका 30 के आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पूर्णिया हो जाएगा। अगला देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 31 है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक शहरी साक्षरता वाला जिला है, तो इकतीस के आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, कैमूर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या है क्वेश्चन क्या है, आ, मतलब इकतीस में कि 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक शहरी साक्षरता वाला शहरी साक्षरता दर वाला जिला जो है आपका कैमूर है। क्या है, कैमूर, ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला जो है आपका कि 2011 के जनगणना के अनुसार सबसे कम शहरी साक्षरता वाला बिहार का जिला जो है वो कौन सा है, तो 32 के आंसर जो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, शिवहर हो जाएगा। अगला देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो आपका आगे है 33 नंबर। देखिए जो 33 नंबर क्वेश्चन का रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार दो हज़ार दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार 2001 से 11 के दौरान बिहार का दशकीय वृद्धि दर कितना रहा है, तो 33 के आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, 25.42 प्रतिशत रहा है। अगला 34 नंबर है कि 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक दशकीय वृद्धि दर वाला जिला आपको अवरोही क्रम में आने की घटते क्रम में बताना है, तो 34 के आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जैसे कि आपका मधेपुरा, उसके बाद किशनगंज, उसके बाद आपका अररिया हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला आपका 35 नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार सबसे कम दशकीय वृद्धि दर वाला जिला जो है आपको बढ़ते क्रम में बताना है कि सबसे कम दशकीय वृद्धि दर वाला जिला बढ़ते क्रम में, तो 35 के आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, गोपालगंज हो जाएगा, उसके बाद आपका दरभंगा हो जाएगा, फिर आपका मुंगेर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 36 है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक तथा न्यूनतम अनुसूचित जाति अनुसूचित जाति अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला क्रमशः हैं। एक बार और क्वेश्चन को देख लीजिए, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक तथा न्यूनतम अनुसूचित जाति जनसंख्या वाला जिला क्रमशः है, तो 36 के आंसर क्या ऑप्शन ए हो जाएगा, गया और शिवहर हो जाएगा, गया और शिवहर, शिवहर जो सर्वाधिक है ये गया और जो न्यूनतम है ये आपका शिवहर हो जाएगा।
अगला देखिए, अगला आपका सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक तथा न्यूनतम अनुसूचित जाति प्रतिशत वाला जिला क्रमशः है। तो यहाँ पे प्रतिशत, यहाँ पे आपको अनुसूचित जाति की संख्या पूछ रहा था, जनसंख्या, लेकिन यहाँ प्रतिशत में पूछ रहा है, तो सैंतीस के आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा, गया और किशनगंज हो जाएगा। अगला देखिए, अगला जो आपका अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में अनुसूचित जातियों अनुसूचित जातियों का प्रतिशत कुल जनसंख्या का लगभग कितना प्रतिशत है? तो अड़तीस के आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, पंद्रह पॉइंट नाइन वन प्रतिशत है। अगला आपका मतलब उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक तथा न्यूनतम अनुसूचित जनजाति जनजाति जनसंख्या वाला जिला क्रमशः है। तो उनचालीस के आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, पश्चिम चंपारण और शिवहर हो जाएगा। सर्वाधिक पश्चिम चंपारण और न्यूनतम हो जाएगा आपका शिवहर। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला जो क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर आपका चालीस है, कह रहा है कि 2011 2011 के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक तथा न्यूनतम अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाला जिला कौन सा है? तो 40 के आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पश्चिम चंपारण और खगड़िया हो जाएगा। अगला आपका क्वेश्चन है चालीस नंबर, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में अनुसूचित जनजाति जनसंख्या का प्रतिशत है। तो इकतालीस के आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, यानी कि वन पॉइंट थ्री प्रतिशत है। कितना है? वन पॉइंट थ्री प्रतिशत है अनुसूचित जनजाति जनसंख्या का प्रतिशत। अगला देखिए, अगला आपका क्वेश्चन नंबर बयालीस है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में 1000 से अधिक लिंगानुपात वाला जिला की संख्या कितना है? तो बयालीस के आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, एक गो ऐसा जिला है। 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में कितने ऐसे जिले हैं जिसका साक्षरता दर राष्ट्रीय साक्षरता दर से अधिक है? तो तैंतालीस के आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ये भी आपका एक ही है, इसका शॉर्ट स्क्रीन आप जल्दी ले लीजिए। अगला देखिए, अगला जो आपका चौवालीस नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या अवरोही क्रम में किस धर्म की है? तो मतलब आपको घटते क्रम में बताना है। तो चौवालीस के आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, सबसे ज़्यादा आपका हिंदू है, फिर मुस्लिम है, फिर आपका ईसाई है, तब सिख है। अगला जो आपका क्वेश्चन है पैंतालीस नंबर, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार संथाल जनजाति के लोग बिहार के किस जिले में मुख्यतः निवास करते हैं? तो 45 के आंसर आपका ऑप्शन ई हो जाएगा, मतलब इसमें एक से अधिक जिला में वो निवास करते हैं, थोड़ा थोड़ा कहीं कहीं रहते हैं। अगला देखिए, अगला जो आपका है छियालीस नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार मुंडा जनजाति के लोग बिहार के किस जिले में निवास करते हैं? तो छियालीस के आंसर आपका ऑप्शन ई हो जाएगा, इसका भी आंसर आपका ऑप्शन ई ही होगा। अगला देखिए, अगला जो आपका क्वेश्चन है सैंतालीस नंबर है, कह रहा है दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार बिहार में कितने ऐसे जिला हैं जिसका जनसंख्या 10 लाख से कम है? ठीक है, तो सैंतालीस के आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, तीन गो ऐसा, यानी कि 2011 के जनगणना के अनुसार बिहार में कितने ऐसे जिले हैं जिसकी जनसंख्या जो है 10 लाख से कम है, तो तीन गो ऐसा जिला है जिसका जनसंख्या 10 लाख से कम है। अगला आपका अड़तालीस नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार साक्षरता की दृष्टि से सभी राज्यों में बिहार का स्थान है, तो आपका अड़तालीस के आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अंतिम से पहला स्थान है, मतलब सबसे लास्ट वाला स्थान है। अगला देखिए, अगला जो आपका उनचास नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि 2011 के जनगणना के अनुसार न्यूनतम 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 नगरीय जनसंख्या तथा न्यूनतम नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला क्रमशः हैं, तो उनचास के आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, यानी कि शिवहर एवं समस्तीपुर हो जाएगा। क्वेश्चन एक बार और देख लीजिए, कह रहा है 2011 के जनगणना के अनुसार न्यूनतम नगरीय जनसंख्या, तो सबसे कम जो नगरीय जनसंख्या वो आपका शिवहर में है, जबकि न्यूनतम नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला कौन सा है, तो समस्तीपुर है। प्रतिशत का मतलब कि सभी जनसंख्या के अकॉर्डिंग उसको ले रहा है उस जिला के। अगला आपका पचास नंबर है, कह रहा है दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार सर्वाधिक नगरीय सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या तथा सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या प्रतिशत वाला जिला क्रमशः है, तो पचास के आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। पटना सबसे ज़्यादा नगरीय जनसंख्या और सबसे ज़्यादा प्रतिशत वाला भी पटना ही है। तो दोस्तों हम आपको पूरे बुक का बीसों सेट करा दी। अगर आपको थोड़ा भी अच्छा लगा है तो एक बार लाइक जरूर कर दीजिए और आपके एग्जाम के लिए आपको ऑल दी बेस्ट है, ठीक है। खूब बढ़िया से मन लगा के तैयारी कीजिए। अगर आप मेहनत कर रहे हैं तो आप इस मत ऐसा मत सोचिए कि आपको सीट नहीं मिलेगा, आपको कंफर्म सीट मिलेगा अगर आप मेहनत मतलब अच्छा से कर रहे हैं तो, ठीक है। देखिए कई बार होता है किसी किसी एग्जाम में छूट जाने के बाद थोड़ा सा मनोबल जरूर गिर जाता है, लेकिन अपने मनोबल को आप बरकरार रखिए क्योंकि आपको एक सीट पक्का मिलेगा। आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उसके लिए आप जी जान लगा के मेहनत करिए, क्योंकि बिना मेहनत का कुछ नहीं होता है। और अगर आप पूरा मेहनत करते हैं तो सीट सिर्फ और सिर्फ आप ही को मिलेगा, इतना आप जान लीजिए, ठीक है। तो आपके एग्जाम के लिए आपको ऑल दी बेस्ट है। और अगर आपको अच्छा लगा है तो एक बार दोस्तों के बीच में शेयर भी कर दीजिएगा। और thanks for watching, okay bye, जय हिंद दोस्तों।